ऐसे प्लांट बताऊँगी आपको जो आप कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। उन प्लांटों को लगाना बिल्कुल आसान होता है। तो कौन कौन से ऐसे प्लांट हैं जिन्हें आप है जो कटिंग से लगा सकते हैं और बिल्कुल उन प्लांटों की जो फास्ट ग्रोथ होती है। सबसे पहले आता है ये मोन्स रोज। मोन्स रोज है फॉर्चूला का प्लांट और इसको बिच्छू बंटी भी बोलते हैं। और ये प्लांट है जो छोटी सी कटिंग से, जैसे आप इस तरीके से एक कटिंग लेंगे तो उसको आप मिट्टी में जो बिना पत्तियों को हटाए भी दबाते हैं तो आसानी से ये प्लांट लग जाता है। और भर भर के इसका जो धूप में जो फ्लावरिंग होती है और ये टाइम है जो बेस्ट टाइम है इस प्लांट को लगाने का। इसके बाद आता है हमारा ये money plant का खूबसूरत सा money plant हर घर में होता है और ये लक्की प्लांट भी माना जाता है, बहुत ही शुभ माना जाता है इस प्लांट को लगाना। तो इस प्लांट की भी अभी आप लगाना चाहिए तो कटिंग से इसको लगा सकते हैं। छोटी सी कटिंग है आप ले सकते हैं दो तीन इंच की। और जहाँ से आप जैसे कि जड़ें आपको दिख रही हैं, जड़ें पत्ती को हटा के उन जड़े को जो जड़ें हैं बाहर उन्हें डिप करते हैं तो मिट्टी में आसानी से ये अभी प्लांट है जो लग जाएगा, क्योंकि इसकी जो जड़ें हैं अब बाहर बनी हुई हैं। तो इस मौसम में इस प्लांट को लगाना बहुत ही आसान होता है। उसके बाद आता है ये खूबसूरत सा पर्पल कलर का प्लांट, इसको बोलते हैं पर्पल हार्ट और इसमें छोटे छोटे पिंक कलर के फूल आते हैं। और इस प्लांट की जो है टहनी होती है वो बहुत ही नाजुक होती है, जो हाथ से ही थोड़ा सा झुकाने पर ही टूट जाती है। और इस प्लांट को लगाना बहुत ही आसान होता है। इसकी पत्तियों को हटाकर आप इसको मिट्टी में डिप करेंगे दो इंच तक की इसकी कटिंग को तो आसानी से लग जाती है। फिर आती है हमारे यहाँ चैन प्लांट, इसको बोलते हैं turtle wine और ये बहुत खूबसूरत सा प्लांट है। अभी इसकी जड़ें हैं जो बाहर आ रही हैं, बाहर दिखाई दे रही होंगी आपको, बहुत सारी वाइट वाइट कलर में आपको ये जड़ें दिख रही हैं। तो इसको भी आप है मिट्टी में भी नहीं दबाएंगे तो ऐसे ही मिट्टी में छोड़ देंगे इसको, इस चैन को, इस प्लांट की कटिंग को, तो आसानी से ये प्लांट है लग जाएगा। hanging basket में काफ़ी सुंदर लगता है ये प्लांट, बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा ये पौधा है। फिर उसके बाद हमारा ये आ जाता है, इस प्लांट को भी आप कटिंग से लगा सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत सा ये प्लांट है। जैसे मॉन्स रोज़ में फ्लावरिंग होती है ऐसे ही धूप में इसमें भी फ्लावरिंग होती है और ये भी कटिंग से इजीली लगाया जा सकता है। अभी मैंने दो तीन दिन पहले इस प्लांट की कटिंग लगाई है और इसमें देखिए फ्लावरिंग आना स्टार्ट भी हो गई है। फिर उसके बाद आता है हमारे ये जो स्पाइडर प्लांट, इसके जो रनर होते हैं, रनर से भी आप इस प्लांट को लगा सकते हैं और मल्टीपल भी होता रहता है। बहुत ही खूबसूरत सा ये free में ही आप इस प्लांट को बना सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा बोट लिली का पौधा, ये भी मल्टीपल होता रहता है और कटिंग से भी इजीली लगा सकते हैं। अब इसमें नई नई ब्रांचें टहनियाँ आना स्टार्ट हो रही है और इसकी जो है ग्रोथ बढ़ने लग रही है, तो आप इस प्लांट को अभी लगा सकते हैं कटिंग से। बहुत ही प्यारा और पर, पर्पल और ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन है, तो कटिंग से आसानी से ये प्लांट लग जाता है। फिर उसके बाद हमारे जो आता है जो ये जो सिंगोनियम का पौधा है, ये भी money plant की तरह होता है, इसमें भी जो है वाइन की तरह चलता है ये प्लांट भी और इसकी जड़ें हैं जो बाहर की तरफ लटकी हुई हैं इस मौसम में और इसको भी आप है जो बहुत आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। फ्री में ही आप इस प्लांट को तैयार कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा एरो टाइप में इसकी पत्तियाँ होती हैं और बहुत ही प्यारा ये आप इसको है जो वाइन की तरह भी चला सकते हैं और आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं। फिर आता है हमारा ये खूबसूरत सा प्लांट है जो इसको लगा सकते हैं। ये भी वाइन की तरह चलने वाला पौधा होता है और ये बहुत ही प्यारा लगता है। उसके बाद हमारा ये अजवाइन का पौधा आ गया है। इस प्लांट को भी आप आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और इसकी पत्तियाँ हैं जो बहुत ही जो खुशबू इनमें अजवाइन की आती है, बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा पौधा है। उसके बाद हमारा ये z plant है। z plant को भी आप कटिंग से अभी लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा है ये प्लांट और बहुत ही जल्दी इसकी ग्रोथ होती है। एक हफ्ते के अंदर इसमें रूटें बन जाती हैं और इसकी पत्तियां हटाकर ही आप कटिंग को लगाएं और बहुत प्यारी जो है इसकी ग्रोथ होने पर आप इसको मल्टीपल कर सकते हैं कटिंग से ही और बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा प्लांट है। इसके बाद हमारा आता है स्नैक प्लांट। स्नैक प्लांट को आप पत्ते से भी लगा सकते हैं या मल्टीपल होने पर भी आप इस प्लांट को लगा सकते हैं। ये प्लांट भी बहुत ही जो है एक परमानेंट खूबसूरत सा प्लांट है और ये देखिए पत्ते से मैंने इसको ग्रो किया है। तो इस तरीके से आप भी छोटे-छोटे प्लांट और परमानेंट प्लांटों को फ्री में ही लगा सकते हैं। ये है मेरा छोटा सा garden और अभी देखिए इस टाइम कितनी हरियाली छाई हुई है garden में और इस तरीके से जो प्लांट आपको बताएं उन्हें कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। वीडियो फ्रेंड्स कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। यदि चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन के साथ, जिससे कि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye all of you. Thank you for watching, take care.